Hello and welcome to MM Academy. मैं हूं शशांक लखेरा और इस में हम बात करने वाले हैं अमेरिका की anti-aircraft missile system के बारे में, जिसको कॉपी किया है China ने। देखो, China के जितने भी वेपन्स हैं वो आपको सब कॉपी देखने को मिलेंगे, बहुत सारे वेपन्स, और इसमें बिल्कुल नो डाउट है China फुली जो है अमेरिका के वेपन्स को यहाँ पे कॉपी करता है। अगर आप इनके, अ, एयरक्राफ्ट्स भी देखोगे, इनके जो जेट्स हैं वो भी आप देखोगे तो आपको पूरे कॉपी जो है यहाँ पे देखने को मिलेंगे। और इसके रिगार्डिंग आपको आर्टिकल भी देखने को मिलेगा। यह आर्टिकल प्रेस वायर का है। Another copycat of China copied the American anti aircraft missile striker. So basically China ने एक और कॉपी कैट किया है, अमेरिका का जो anti craft air missile striker है उसकी कॉपी करी है China में। और अभी मैं आपको इमेज भी दिखाऊंगा तो आपको बिल्कुल यहाँ पे समझ में जाएगा कि China ने डिक्टू जो है यहाँ पे कॉपी की है अमेरिका के anti-aircraft missile striker की। तो ठीक है, China ने यहाँ पे कॉपी तो करी है, लेकिन China इसको डिप्लॉय यहाँ पे क्या करेगा? क्या जो हाई एल्टीट्यूड एरिया है, मतलब जो लद्दाख बॉर्डर है, उस पे China इसको डिप्लॉय कर सकता है। तो काफी कुछ जो है हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। उसके पहले just go to Google Play Store, download MM Academy app. आपको क्या करना है, एमएम अकेडमी ऐप को डाउनलोड करना है, फिर आपको यहाँ पे साइन अप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे। फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। अब एक बार मैं चाहता हूँ कि सबसे पहले आप यहाँ पे पिक देख लो। तो बेसिकली ये जो है ये है, अ, China का बनाया हुआ anti-aircraft missile striker, ठीक है, और ये है यूएसए का। देखो अगर आप इसको प्रॉपरली देखोगे ना तो आपको बिल्कुल ये डिक्टू देखने को मिलेगा, मतलब जैसा ये अमेरिका ने यहाँ पे डेवलप किया है अपने स्ट्राइकर को, वैसे ही जो है China ने भी इसको जो है यहाँ पे डेवलप किया हुआ है। और देखो इसमें कोई भी डाउट नहीं है कि China टेक्नोलॉजी को स्टील करने में सबसे आगे है, चाहे वो किसी भी तरीके की टेक्नोलॉजी हो, चाहे हम डिफेंस सेक्टर की बात करें, इसके अलावा हम कम्युनिकेशन सेक्टर की बात करें, हैकिंग की बात करें, हर एक टेक्नोलॉजी में China ने जो है यहाँ पे हर एक चीज़ की कॉपी करी है। इनफैक्ट आपको इंडियन मार्केट्स में भी हर एक चीज़ की यहाँ पे कॉपी मिल जाएगी। और अब China ने कॉपी किया है अमेरिका के anti-aircraft missile system को। अब ये anti-aircraft missile system जो है ये किस तरीके से यहाँ पे वर्क करेगा, देखो ये बेसिकली एक short-range missile system है जो helicopters को, drones को, इसके अलावा जो fixed-wing aircrafts है ना, उनको जो है इन अ मोमेंट यहाँ पे शूट डाउन कर देगा। तो, तो बिल्कुल कम समय पे, चाहे वो हेलीकॉप्टर हो, चाहे वो drones हो, चाहे वो fixed-wing एयरक्राफ्ट हो, इन सबको बिल्कुल तुरंत ही यहाँ पे शूट डाउन कर देगा। लेकिन China ने इसको डेवलप तो किया है, लेकिन ये कितना काम करेगा कितना नहीं कर सकता, इस बात की यहाँ पे कोई भी गारंटी नहीं है। China का जो anti-craft missile system है ये बिल्कुल अमेरिका के स्ट्राइकर जैसा है। China ने पहले भी बहुत सारे अमेरिका के ऐसे वेपन्स हैं जिनकी यहाँ पे कॉपी करी है। और देखो रिसेंटली China का जो स्टेट टेलीविजन है, बेसिकली जो ग्लोबल टाइम्स है, वहां से एक वीडियो फुटेज यहाँ पे रिलीज हुआ कि China का जो नया शोराड सिस्टम है इसमें जो है इसकी pictures यहाँ पे दिखाई गई। देखो अभी तक इसका नाम यहाँ पे नहीं दिया गया है। शोराड सिस्टम जो है ये अमेरिका का जो striker है उसका नाम है, लेकिन अभी तक china की सरकार ने ऑफिशियली जो है इसको कोई भी यहाँ पे नाम नहीं दिया है। इसमें आपको दो सरफेस टू एयर मिसाइल्स देखने को मिलेंगी। इसके अलावा एक 35 mm की एंटी एयरक्राफ्ट गन भी यहाँ पे देखने को मिलेगी, जो जब भी कोई एयरक्राफ्ट पास में आता है या हेलीकॉप्टर आता है तो उनको शूट डाउन करने के लिए जो है ये 35 mm एंटी एयरक्राफ्ट गन को जो है यहाँ पे फायर किया जाता है। और ये सब जो वेपन्स है ना, जो चेचेस है आर्मोड व्हीकल्स का, उस पर यहाँ पे माउंट होंगे। इसके अलावा china जो है इनको यहाँ पे हाई एल्टीट्यूड जो माउंटेनियस एरिया है उस पे यहाँ पे डिप्लॉय करेगा। अब हाई एल्टीट्यूड एरिया मतलब देखो, भारत की एक बहुत बड़ी बॉर्डर आपको लद्दाख में देखने को मिलेगी और लद्दाख में काफी कॉन्फ्लिक्ट जो है इंडिया और china का चलता है और ये पॉसिबिलिटी है कि china इसको डिप्लॉय कर देगा लद्दाख बॉर्डर में, क्योंकि वहां आपको हाई एल्टीट्यूड एरियाज जो है देखने को मिलेंगे। वहां पे इंडिया के जो drones हैं वो भी वहां पे जाते हैं, हेलीकॉप्टर भी जो है वहां पे, अ, सर्वेलेंस करते हैं। तो बेसिकली china जो है इसको लद्दाख सेक्टर में यहाँ पे डिप्लॉय कर सकता है। अब देखो china का जो ये मिसाइल सिस्टम है ना, ये बिल्कुल अमेरिका का जो striker है I am शोराड सिस्टम, तो इसके जैसे यहाँ पे दिखता है। और ये जो वेपन है ना, ये यूएस की आर्मी जो है, जो जनरल डायनामिक्स और जो लियोनार्ड है, उन्होंने मिलके यहाँ पे डेवलप किया है और इसी को बिल्कुल फुली कॉपी किया है यहाँ पे china ने। लेकिन अभी तक china की जो मीडिया है, मतलब चाइनीज जो मीडिया है, उन्होंने इसका नाम यहाँ पे रिवील अभी नहीं किया है कि ये बेसिकली वेपन कौन सा है। तो अभी इसको अमेरिका का जो शोराड सिस्टम है उसी के नाम से यहाँ पे जाना जा रहा है और इस सिस्टम को एक कॉम्बैट यूनिट की तरह जो है यहाँ पे डिप्लॉय कर दिया जाएगा। और चाइनीज मीडिया के हिसाब से इसके जो फीचर्स हैं, जो china के कॉम्पिटिटर हैं, उससे china का जो डिफेंस सेक्टर है उसको यहाँ पे बेटर बनाते हैं। मतलब china इजीली जो है यहाँ पे helicopters को, इसके अलावा जो एयरक्राफ्ट्स हैं, इसके अलावा जो drones हैं, इनको यहाँ पे इजीली शूट डाउन कर सकता है विद इन अ मोमेंट। तो ठीक है, china ने अमेरिका के शोराड सिस्टम को यहाँ पे कॉपी कर लिया, लेकिन देखो china के जितने भी वेपन्स हैं यहाँ पे ये कोई गारंटी नहीं ले सकता कि ये चलेंगे या नहीं, क्योंकि बहुत सारे वेपन्स तो ऐसे हैं china के जो यहाँ पे बिल्कुल फेल हैं, जो प्रॉपर तरीके से यहाँ पे वर्क नहीं कर पाते। और देखो कोई भी मान लो हेलीकॉप्टर यहाँ पे आ रहा है या ड्रोन आ रहा है जो यहाँ पे अटैक करेगा, तो जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम है ना, इसको डिप्लॉय कर दिया जाएगा, जिससे इन्फेंट्री है इसको यहाँ पे प्रोटेक्ट किया जाएगा। इसके अलावा जो मोटराइज इन्फेंट्री है, जो मोटार होते हैं, उनको भी जो है यहाँ पे प्रोटेक्ट किया जा सकता है। इसके अलावा जो ग्राउंड ट्रुप्स हैं, मतलब china आर्मी के जो आर्टिलरी ग्राउंड ट्रुप्स हैं, उनको भी जो है यहाँ पे काफ़ी प्रोटेक्शन मिलेगी। तो ओवरऑल हम यहाँ पे ये कह सकते हैं कि china की जो डिफेंस फोर्सेस है उनको काफ़ी मजबूती जो है यहाँ पे मिलने वाली है। लेकिन जो शोराड है ना, ये basically low altitude air defence system है, मतलब कम एल्टीट्यूड में जो है इसको डिप्लॉय किया जाएगा और जो एनिमी एयरक्राफ्ट्स हैं उनको यहाँ पे जो है काउंटर किया जाएगा। स्पेशली जो एयरक्राफ्ट्स हैं, इसके अलावा जो यूएवीज हैं, drones हैं, आर्म्ड हेलीकॉप्टर हैं, इन सबको जो है यहाँ पे काउंटर कर सकता है ये मिसाइल striker. तो एट लास्ट मैं आपसे यहाँ पे पूछना चाहता हूँ कि आपको क्या लगता है, जिस तरीके से china ने अमेरिका के मिसाइल डिफेंस सिस्टम को यहाँ पे कॉपी किया है, क्या ये प्रॉपरली अमेरिका के वेपन्स की तरह यहाँ पे वर्क करेगा? कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना। इसी के साथ ये था अंत इस वीडियो का। सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। और आखिर में आप सभी को गणेश चतुर्थी की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। And God bless you all.